Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, अगर विंडो एसी है, विंडो एसी क्या होता है, 10-5 मिनट के बाद वो कंप्रेसर जो होता है उसका ट्रिप होके बंद हो जाता है। तो ये फॉल्ट बहुत ज़्यादा आ रहा है। तो आपके सामने अगर ये फॉल्ट आ रहा है तब आप उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो आपको क्या है ना, इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा वॉच करना है, जिससे कि मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन दूँ वो अच्छे से समझ आ जाए। टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले आपको चेकआउट करना है कि विंडो एसी में क्या होता है, सर्विस प्रॉपर तरीके से होना चाहिए, वहाँ पे क्या है नीट एंड क्लीन होना चाहिए, उसका चाहे Cooling कॉइल हो या फिर उसका हीटिंग कंडेंसर हो, एकदम प्रॉपर तरीके से होना चाहिए। उसके बाद आपको चेकआउट करना है आपका जो फ़ैन मोटर है उसकी स्पीड अच्छी होना चाहिए, वहाँ पे हीटिंग प्रॉपर तरीके से ऑन करें। अगर वहाँ पे हीटिंग प्रॉपर तरीके से ऑन नहीं करें तब ये दिक्कत आती है कि वहाँ पे कंप्रेसर आपका ट्रिप होके बंद हो जाएगा। उसके बाद आपको चेकआउट करना चाहिए आपका जो कैपेसिटर होता है वो वीक नहीं होना चाहिए। अगर वो वीक होगा तब भी ये दिक्कत आएगी। बट मैं आपको जो फॉल्ट बताऊंगा वो डिफरेंट है, क्योंकि यहाँ पर मैंने सब कुछ चेकआउट कर लिया ए टू जेड। वहाँ पे क्या है कनेक्शन चेकआउट कर लिया कि कनेक्शन में लूजिंग नहीं, प्लस वहाँ पे वोल्टेज भी ठीक है और वोल्टेज में कोई दिक्कत नहीं हो रही है, वोल्टेज भी फ्लक्चुएट नहीं हो रहा है, अप डाउन नहीं हो रहा है, एकदम प्रॉपर तरीके से वोल्टेज आ रहे हैं और कंप्रेसर जो है बट फिर भी वहाँ पे पाँच दस मिनट चलता है और ट्रिप होके बंद हो जाता है। ये फॉल्ट आ रहा है। तो ये सब कुछ आपको चेकआउट करके उसके बाद भी अगर आपके सामने भी अगर ये फॉल्ट आ रहा है तो आप उसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपका जो आगे जो होता है Cooling कॉइल होता है, ठीक है, Cooling कॉइल आप देख रहे हैं इस समय बिल्कुल इसकी फिन्स है, डैमेज है, इसी वजह से ये दिक्कत आ रही है, क्योंकि ये बाहर की जो सक हो, एयर होती है वो सक नहीं कर पाता है, तब ये दिक्कत आ रही है कि वहाँ पे आपका कंप्रेसर ट्रिप होके बंद हो जाता है। तो आपके सामने अगर ये फॉल्ट आ रहा है तो आप अगर बहुत ज़्यादा डैमेज फिन्स है तो आप उसकी Cooling कॉइल चेंज कर दें, न्यू डाल दें, तब ये फॉल्ट नहीं होगा और ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। और उसके बाद भी अगर आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपका हो सकता है कि आपका जो कंप्रेसर है वो फॉल्टी है। तो कंप्रेसर आप डायरेक्ट चेकआउट कर सकते हैं, लगभग आधा घंटा चलाएं या फिर एक घंटा चला सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे आपका कंप्रेसर अगर आधा घंटा तक प्रॉपर तरीके से चल रहा है तो इस कंडीशन में आपका कंप्रेसर ठीक है। बट यहाँ पे जो फॉल्ट है वो सिर्फ फिन्स का है। तो आपके सामने भी अगर ये फिन्स बहुत ज़्यादा डैमेज होंगी, चाहे वो हीटिंग कंडेंसर हो या फिर आगे Cooling कॉइल हो, तब ये फॉल्ट आएगा। तो फ्रेंड्स, ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगे, अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यू विजिट किया है चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.